तो दोस्तों आज बनाएंगे आलू प्याज के पकोडे, खाने में बहुत स्वादिश्ट लगते हैं और इन में आपको आलू का भी और प्याज का भी दोनों ही टेस्ट आने वाले हैं और साथ में बनाएंगे ये गर्मा गरम एकदम कड़क मसालेदार चाई और ये चाई बनाएंगे हम डाबर की वैदिक टी के साथ तो फिर चलिए शुरू करते हैं सभी को नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप सब आप आए हैं कीचन साला में और कीचन साला में आपका पहुत-पहुत स्वागत है तो ये देखिए पकोड़े बनाने के लिए मैंने तीन प्याज चील लिए हैं और दो आलू चील लिए हैं तो प्याज को हम इस तरह पतला-पतला काट लेंगे और ये जो बीच में जड़ होती है इसको निकाल देंगे और इस तरह सारे प्याज हम पतले-पतले काट लेंगे ये देखिए मैंने काट लिए हैं तो आप आलू ग्रेट करेंगे ग्रेट करने के लिए ये वाला मैंने ग्रेटर ले लिया है ये जो मोटी साइड होती है इससे हम ग्रेट करेंगे और आलू को इस तरह लंबे साइड में रखना है ताकि लंबे लच्छे इसके बनके तयार हो तो दोनों आलू को हम इस तरह से ग्रेट कर लेंगे ग्रेट करने के बाद इनको डाल लेंगे एक बरतन में और पानी डालके इनको हम दो-तीन बार अच्छे से दोएंगे क्योंकि ये जो वाइट स्टार्च है न ये बिल्कुल निकल जाना चाहिए तो ये देखे इनको मैंने तीन बार दो लिया है अब इनमे वाइट वाला पानी बिल्कुल नहीं है तो अब हम क्या करेंगे इनसे पानी बिल्कुल निचोड देंगे जितना हम निकाल सके इनका पानी निकाल देंगे और एक दूसरे बरतन में डाल लेते हैं और ये देखे अब ये आलू के लच्छे हैं देखे कितने अलग-अलग हो गए ना बिल्कुल सुखे-सुखे हैं तो ये जो प्याज हमने काटे थे ना इनको भी इस तरह हाथ से मसल लेंगे ताकि ये अलग-अलग हो जाएं इस तरह से देखे ये अलग हो गए हैं तो इनको भी इन आलों के साथ ही हम मिला लेंगे और आब इसमें साथ में ही कुछ मसाले डाल लेते हैं एक चोथाई चमच हल्दी डालेंगे आदी चमच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आप चाहें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर चिली फिलक्स भी डाल सकते हैं एक चमच धनिया पाउडर डालेंगे एक चमच अमचूर पाउडर डालेंगे आप चाहें चाट मसाला भी डाल सकते हैं या फिर निम्बू का रस भी डाल सकते हैं और आधी चमच गरम मसाला डालेंगे आधी चमच हम इसमें अजवायन रगड के डालेंगे जब भी पूरी या पकोडे बनाएं तो अजवायन जरूर डालेनी चाहिए ताकि गयस असीडिटी ना बने थोड़ी इसमें ये कसूरी मेथी डालेंगे बहुत अच्छी खुसबूआती है और अच्छा टेस्ट बनता है और एक चमच इसमें ये अदरक लैसुन का पेस्ट डालेंगे आप चाहें तो अदरक लैसुन कूट के डाल लीजिए और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे आलू प्याज के साथ ताकि आलू प्याज पे मसालों की कोटिंग हो जाए और अब हम डालेंगे इसमें बेसन ये एक कटोरी बेसन है आदी कटोरी बेसन की हम इसमें डालेंगे और आदी कटोरी डालेंगे चावल का आटा चावल का आटा डालने से पकोडे हमारे क्रिस्पी बनेंगे और ठंडे होने के बाद भी क्रिस्पी बने रहेंगे और अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप एक कटोरी बेसन ही डाल लीजिए तो एक बार इनको अच्छे से mix कर लेते हैं और अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है तो इसमें तीन चोथाई चमच हम नमक डालके mix कर देंगे और अभी इसमें पानी बिल्कुल नहीं डाला है अब जितने जरूरत होगी उतनाग पानी डालेंगे लेकिन पानी एक दम नहीं डालना है थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी करके डालेंगे एक-एक-दो-दो चमच और इस तरह से मिक्स कर लेंगे और ये दिखे इस तरह हमने ये जैसे डो बनाते हैं आटा लगाते हैं उसी तरह बना लिया है इसको हम 10 मिंट के लिए ढखके रख देंगे तब तक कड़ाई में तेल डाल लेंगे और बढ़िया ही दो कप चाय बना लेंगे एक पतिला लेंगे और इसमें डाल लेते हैं एक कप पानी यहां मैंने तीन इलाजी ली हैं चार काली म डाल देंगे यह जो डाबर की वेदिक टी है इसमें भी हर्प्स और स्पाइस मिले वे हैं लेकिन मैंने अलग से भी डाल दिये हैं अच्छी मसालेदार बनाने के लिए और एक चमच डालेंगे इसमें यह देसी खांड हमारे घर में खांड ही यूज होती है चिन ही यूज तो इसमें आप बड़ी आसा उबाल आने देंगे चाय में जब इस तरह से उबाल आ जाए ने थोड़ी पक जाए तो चाय का टेस्ट ज्यादा अच्छा बनता है तो अब डालेंगे हम दूद इसमें मैंने डेड़ कप दूद डाला है क्योंकि जो एक कप पानीन डाला था वो पक के थोड़ा कम हो जाता है इसलिए एक कप से थोड़ा ज्यादा दूद डाला ताकि दो कप चाय बन जाए तो अब इसमें हम दो तिन उबाल आने देंगे बड़िया से ये देखें उबाल आ गया है तो एक बार चमच से भी गुमा लेते हैं ताकि जो उपर पपड़ है तो जल्दी से पकोड़े बना लेते हैं हाथों को मैंने थोड़ा चिकना कर लिया है और ये देखिए ये जो डो हमने बनाया है आलू प्याज का इस तरह थोड़ा लेंगे आप इस तरह भी पकोड़े बना सकते हैं तेल में डाल दीजिए या फिर इसको थोड़ी शेप दे देते हैं गोल सेप मैं दे रही हूं रफली देने हैं कोई ज्यादा प्रोपर गोल सेप आपने नहीं बनानी है बस थोड़ा टिकी जैसी सेफ इसकी हो जाए और इसको डाल देंगे गरम गरम तेल में पकोड़ों को हम गरम तेल में डालेंगे और फिर मीडियम फ्लेम प प्लटते हुए गोल्डन कलर आने तक पका लेंगे अगर दोस्तों आपको आज की पकोडों की रेसिपी पसंद आ रही हो न तो एक लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मतभूर न यह देखिए इनको मैंने अलत पलट के दोनों साइड से पका लिया है अच्छा गोल्डन कलर इनका आ गया है तो इनको अब एक जाली में निकाल लेते हैं जाली में निकालने से इनका जो एक्स्ट्रा तेल है न वो निकल जाएगा तो सेम प्रोसेस से हम सारे पकोड़े बना के तयार करेंगे और साथ में यह गर्मा-गर कैसी लगी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई थैंक यू